हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो ये जो मैं कपड़ों की पैकिंग कर रही हूँ, वो गर्म कपड़े थे, अब इनको अलविदा तो कहना ही होगा, है ना। गर्म कपड़ों का सफ़र यहीं तक का था और मतलब ठंडी ख़त्म हो चुकी है और गर्म कपड़े वापस से रखना है। तो मैं ये जो दीवान सेट है इसी में रखूँगी। और ये देखिए, एक गठरा मेरा ये तैयार है, ये दो गठरे अब इसमें वापस से डालूँगी। और मुझे ना हँसी आ रही थी कि कितने सारे कपड़े हो गए और जब देखो तो पहनने को होते ही नहीं। बाबू के पूरे हैं एक में, एक में मेरे हस्बैंड के हैं। हाँ, और आपने देखा होगा पहले मैं गेहूँ पिसाने गई थी और पता है चक्की जाना पड़ता है और कंधे में रख के ले गई थी, तो बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है। पर क्या करूँ, लोग अजीब अजीब से भी देखते हैं, पर क्या करूँ, बेशरम बन के तो मुझे ये काम करना ही होगा। उनको इतना भारी उठाना नहीं है, आपको पता है, तो ये सब मुझे ही करना होगा ना, बेशरम बन के करूँ चाहे कैसे भी करूँ। तो फिर उसके बाद मैं गेहूँ आटा चक्की गई थी, फिर खाना बना। और ये ना यहाँ पे पानी गिर गया था, जैसे कभी-कभी ये इसी पे बैठ के पानी पीते हैं, खाना। तो मैं मेरे यहाँ पे कुछ कपड़े भी रखे हुए थे और नल नहीं आ रहे थे ना, इस वजह से मैंने दो दिन के कपड़े धुले। धीरे धीरे करके धुल लेती हूँ, क्योंकि पानी सबसे ज़्यादा कपड़ों में ही लगता है, आपको पता है। ये देखो, आपको दो दिन का इसलिए समझ में आ रहा है क्योंकि दो दिन की चादर है, है ना। इनके कपड़े हैं, देवू के, आपको पता है बच्चे कितना ज़्यादा कपड़े गीले करते हैं, तो फिर मैं उनको धुल ही देती हूँ, सुखा के फिर नहीं पहनाती हूँ, मैं उनको धुल ही देती हूँ, क्योंकि बात तो वही हो जाती है। और बहुत देर की ना इस इन कपड़ों को निचोड़ के रखे हुए थे मैंने। मैंने इनसे बोला भी था कि मतलब अगर वो रहा हो तो आप डाल देना, इतना तो कर ही सकते हो, पर फिर शायद ये भूल गए थे, तो मैं ही इनको डाल रही थी। और करीब ये मेरे कपड़े नौ बजे के धुल चुके थे, सुबह नौ बजे, करीब बारह एक बजे मैंने फैलाए थे। ओए यहाँ चलो, यहाँ चलो सीधे, यहाँ आप चुपचाप बैठो, इधर आप बैठो चुपचाप, उधर बैठो। मैं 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 नहीं।
आ रहा है? <laughs> आहा, कैसा लग रहा है? हम्म हम्म पी के बता दो अच्छा। आराम से। कैसा है? आहा। कपड़े धुले हुए हैं, अभी पोछा लगाना बाकी है, वो बाल्टी रखी हुई है नीचे पोछा की। इसके पहले यहाँ से एक नारियल का जूस वाला निकला था, वहाँ से हमने नारियल ख़रीदा है और देवू ना बड़े मज़े से पी रहा है नारियल जूस। और इसको अभी पंद्रह दिन पहले फिर पिलाया था, पंद्रह बीस दिन पहले फिर पिलाया था। और कहते हैं नारियल जूस बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है, मैंने देखा। कैसा है? अरे गिर रहा है ना। तो बाबू अपने आप से पी लेता है। चलो फिर हम आपसे मिलते हैं पोछा लगाने के बाद। आप कपड़े तो देख ही सकते हैं। ये देवू का पैंट बहुत ज़्यादा गीला है। ये देखो कपड़े इतने ज़्यादा धुले हुए हैं, साड़ी दो दिन की हो गई थी, मेरे कपड़े भी हो गए थे। मैं ज़्यादातर अब कोशिश कर रही हूँ, काम हैवी होता है तो इकट्ठा नहीं धुलती हूँ, एक एक करके तो ही धुलती हूँ। तो आज मेरा कपड़ों का काम मैंने पूरा किया था, उसके लिए सुबह से लगी थी, मतलब नाश्ता भी नहीं किया था आज तो मैंने बनाया था इनके लिए, पर अपना खुद नहीं किया था। फिर सीधे ही मेरे शाम का ब्लॉग था, तो यहाँ पे मैं जो कपड़े बगराए हुए थे सारे सूख गए थे, तो मैंने कहा चलो इनको उठा भी लेती हूँ, फिर उसके बाद मुँह हाथ धुलती हूँ, ठीक है ना, है ना। फिर उसके बाद मुँह हाथ धुलूँगी और शाम के जितने भी काम हैं, गेहूँ पिसवाने भी जाना है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो अभी हाँ लौकी सब मुलायम वाले लेके आएँगे। और अभी शाम का टाइम है तो अभी मैं पी रही हूँ चाय, हालाँकि बंद कर दी थी, देखो चाय पी रही है। हाँ थोड़ा सा सर दर्द घूमता है तो बस पी लेती हूँ। अभी मुझे गेहूँ डाले जाना है, अब इसके पहले एक प्रमोशन वीडियो बनाई है, तो ऐसे ही काम करती हूँ। ये मेरे अभी के कपड़े हैं सुबह के, तो इनको आके और घड़ी करूँगी। तो <laughs> गेहूँ डालना ज़रूरी था, अब इसके पहले गेहूँ को बीना है। तीन दिन लग गए मतलब गेहूँ को बीनते हुए। हालाँकि उसमें कुछ था नहीं, पर सुखाना भी था ना, है ना। और वो कचरा तो खैर जब हमने गेहूँ को धुला था तभी वो हो गया था, इसलिए। तो चलो अब मैं फिर आप लोगों से चाय पी लूँ और सब्ज़ी लेके आना है, क्योंकि समझ में भी नहीं आ रहा है क्या बनाना है क्या नहीं बनाना है। देखेंगे लौकी वौकी लेकर आएंगे, फिर आपको बाद में मिलते हैं। बाय बाय।
तो करीब मेरे को, मैं यहाँ से निकली थी छः बजे, सात साढ़े सात पौन सात साढ़े सात हो रहे थे, अंधेरा हो चुका था और मैं गेहूँ लेकर आई थी। नीचे उसे मैंने आवाज़ दे दिया था कि मैं आ रही हूँ, तो यही है। और ये देखिए कितना ज़्यादा, मतलब ये दस से पंद्रह किलो गेहूँ था। और मैं हंसी इसलिए आ रही थी कि मैं इनसे बोल रही थी मुझे बहुत अजीब लग रहा था, वहाँ गई थी गेहूँ पिसवाने इस हालत में, पर क्या करूँ। वहाँ से आने के बाद थोड़ा सा रेस्ट किया और फिर लौकी की सब्ज़ी बननी थी। इन्होंने बोला था लौकी बनाना आज, क्योंकि दो तीन प्रकार की हम सब्ज़ी खा सकते हैं, तो वही भी खा रहे थे ना, क्या बोलते हैं, एक दो प्रकार की जो सब्ज़ी खा सकते थे, जैसे परवल और कभी कभी तो वो पालक भाजी बना लेते थे और एक दो सब्ज़ी और ऐसी जैसे गोभी, बट सॉरी पर क्या हुआ कि उन्होंने बोला कि लौकी लेके आना आरती, जिसमें कि ठीक रहेगा। मैं लौकी की सब्ज़ी बहुत दिनों से नहीं खाया, फिर मैंने लौकी की सब्ज़ी काटी, उसके बाद फिर आटा पूरा ख़त्म हो गया था। मतलब उसके बाद मैं गेहूँ लेकर आई, गेहूँ पिसवा के लेके आई, फिर उसके बाद मैंने ये आटा को गूँथा, उसके बाद फिर रोटियाँ बनाऊँगी। तो आप सब समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा मेरी ज़िंदगी में मेहनती वाला काम करती हूँ मैं, और इन हालातों में भी, है ना। जैसे कि और ये देखो, <laughs> मैं ना देवू को डरवा रही थी कि देवू कोई आ रहा है, जिसमें कि वो खेल ना खेले, पर वो ना पानी वाला खेल बहुत ज़्यादा खेलता है, तो उसको देखना और काम करना बहुत मुश्किलों वाला काम है। जब मैं हालाँकि मैंने मायके में भी रह के ना सारे काम किए, पर जो गेहूँ वेहूँ पिसाने वाला कभी ऐसा काम नहीं किया था। और यहाँ बेशरम बन के ना ये सब करना पड़ता है, क्या करूँ। और मैं सोच रही हूँ हमारे पास ना एक वो एक सेकेंड हैंड ऐसे ही गाड़ी लेने का सोच रही हूँ, अगर भगवान की दया से हुआ स्कूटी स्कूटी तो ले ले लूँगी तो उसमें अच्छा रहेगा, है ना। तो जाते आते बन जाएगा, मतलब कम से कम कोई छोटी मोटी गाड़ी, अगर सब कुछ मैनेज ठीक हुआ तो देख लेंगे, कम से कम जाने आने के लायक तो हो जाएगा, है ना। पता है जब तक मुझमें हिम्मत रहती है ना तब तक मैं पूरा सब कुछ संभालती हूँ। बाकी अगर शांत बैठी रहती हूँ या उसी उसी चीज़ में सोचती हूँ ना, जैसे आपको भी पता होगा, आप भी कभी-कभी सोचते होंगे, तो मेरा बहुत ज़्यादा ना सर दुखने लगता है, पेन होने लगता है, सीना में दर्द होने लगता है, एक जलन टाइप की होती है ना सीने में, जलन टाइप की होने लगती है, तो फिर मैं उस चीज़ को नहीं। तो जो भी काम मैं करती हूँ अपने ब्लॉग में ज़रूर ऐड करती हूँ, कोई भी काम हो तो इसमें आप लोगों से क्या छुपाना है ना, चाहे वो छोटा काम हो चाहे बड़ा काम हो चाहे बाहर का काम हो, कोई भी काम है। और वो मैं आप लोगों से मतलब जो भी रहता है ना मेरी एक ब्लॉग में रियलिटी रहती है, तो यही है। और आपको मेरे ब्लॉग कैसे लगे आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत मेहनत भी लगती है ब्लॉग बनाने में, देखभाल में, सब कुछ करने में, एक मैनेज करने में। आप बाकी तो आप समझ सकते हैं, आप काफ़ी लोग हैं जो मुझे कमेंट करते हैं, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं। और आप लोग अगर हमारे चैनल में नए हो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा। अब मिलेंगे हम आपसे कल। बस आप लोगों को यही बताना था कि जो भी काम रहते हैं ना, ये जैसे सब्जी लाना, भाजी लाना, कभी-कभी हस्बैंड जब टहलते टहलते ले आते हैं, पर कभी जैसे नहीं ला पाते हैं तो फिर हम ही जाके ले आते हैं। जैसे ज़्यादा सामान रहता है ना आलू प्याज वाला, मंडी भरती है जब हर सैटरडे तो जाके ले आते हैं, जैसे भारी सामान रहता है आपको पता है, और ऊपर से चढ़ के आना तो फिर हम ही कर लेते हैं। और यहाँ पे हम बैठे भी थे मतलब हस्बैंड लेटे थे, सॉरी। हम यहाँ पे सुबह के कपड़े खड़ी कर रहे थे, फिर हमने गाउन चेंज कर ली थी क्योंकि रात का समय था ना तो फिर साड़ी में नहीं होता थोड़ा सा दर्द होने लगता है इस वजह से। और फिर हम ये ढीले ढाले ही कपड़े पहन लेते हैं, क्योंकि बार बार फिर ये काम करना, वो काम करना तो समझ सकते हैं। बाकी हम साड़ी पहन के यहाँ वहाँ जाते हैं। अब चलो, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। हम मिलेंगे आपसे कल, तब तक के लिए बाय बाय। आप भी अपना और अपनों का ख्याल ज़रूर रखिएगा।